Good morning all of you, मैं हूं विजय और आप देख रहे हैं Banco Career Academy के यूट्यूब चैनल को, जिसपे आज अपन एक फिर से एक महत्वपूर्ण जो है वो पहलू की चर्चा करेंगे। आपने सुएज कैनाल का जो है वो खूब नाम सुना होगा, जो अभी ब्लॉक्ड हो चुकी है एक बड़े जहाज की वजह से। और ऐसा क्या जो है वो अपनी मजबूरियां हैं कि अपन को इसके ऊपर ध्यान जो है वो देने की आवश्यकता है। भारत और विश्व के बड़े-बड़े देश जो हैं वो इससे लगातार चिंतित हो रहे हैं। तो इसका जो है वो सामरिक महत्व क्या है इस नहर का, ये क्यों आवश्यक है, क्या अपने पास विकल्प हैं इस जो है वो नहर के, वो आज सारे जो है अपन इस वीडियो में आगे देखेंगे। इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आज सभी जो है वो लोग दर्शकों को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। जो है आप इसी तरीके से ज़िंदगी में प्रोग्रेस करते रहें, ये उम्मीद करते हुए अपन अपने आज के पहलू पे चलते हैं। सुएज कैनाल क्राइसिस के बारे में आपने खूब न्यूज़पेपर के अंदर देखा होगा, टीवी मीडिया लगातार इसको कवर करते जा रहा है। सुएज कैनाल में देखो बच्चों होता क्या है यहाँ पे कि सुएज कैनाल में ये 400 मीटर लंबा जो है वो एक जहाज है, जो जहाज चाइना से कहाँ जा रहा था, नीदरलैंड जो है वो जा रहा था। तो ये नीदरलैंड जाने वाला जहाज जो है जो सुएज कैनाल के माध्यम से जाता है, तो लार्ज कंटेनर शिप है जिसका नाम एवर गिवन जो है वो इस जहाज का नाम है। जो जहाज का नाम आपको पूछा जाए एवर गिवन है। Ship own by Japanese firm Soinkis and ताइवानी फर्म एवरग्रीन। तो ये दो कंपनियां यहां पे इस पे मालिकाना हक रखती हैं। और 23 मार्च को यहां पे इस सुएज कैनाल के अंदर ये जहाज जो है वो फंस गया था। यहां जहाजों के जो है वो यहाँ पे जो है प्रतिदिन जो है वो इस जो है वो रास्ते को पार करने में, इस सुएज कैनाल के रास्ते को पार करने में 10 से 12 घंटे का समय औसतन लगता है, जबकि यहाँ पे जो जहाज जो, जो चलते हैं वो 12 से 15 किलोमीटर की स्पीड से ही चल सकते हैं, क्योंकि उसके किनारे जो है वो कट सकते हैं, इसलिए वहां पे ये बात कही गई है। एक सौ तिरानवे किलोमीटर लंबा ये जो है वो कैनाल है। कैनाल आपको पता भी होगा, मानव निर्मित जो है वो ये कैनाल होते हैं और रास्ते बनाने के लिए जो है वो बनाए जाते हैं। अगली इंपॉर्टेंट चीज आपको यहां पे क्या ध्यान रखनी है कि मिस्र और जिसको अपन इजिप्ट भी बोलते हैं, इजिप्ट का पूरा मालिकाना हक इस कैनाल के ऊपर है और एक सौ किलोमीटर जो है वो लंबी है। दूसरी जो यहाँ पे बात आपको ध्यान रखनी है, पूरे विश्व के व्यापार में 10 से 12% योगदान इस नहर का है। तो आप देख सकते हैं कि कितना महत्वपूर्ण जो है वो हिस्सा ये कवर करती है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के रास्ते को तय करने में। तो यहाँ पे जो है अगली बात क्या बोली गई है कि canal is a major source of income for Egypt economy. तो अपन देखते हैं कि यहाँ से जो भी जो है जहाज जो है इस कैनाल को पार करते हैं, उन सभी जहाजों को एक फिक्स टैक्स जो है वो अदा करना पड़ता है इजिप्टियन सरकार को, और इजिप्ट की ये आय का एक बेहद जो है वो महत्वपूर्ण जो है सोर्स है। अफ्रीकन कंट्रीज जो है वो अर्निंग, तो यहाँ पे इसको जो आय देखो कितनी हो रही है, लास्ट ईयर की रेवेन्यू बताई गई है 5.61 बिलियन डॉलर जो है लास्ट ईयर इजिप्ट ने ये रास्ता देने के लिए यहां से जो है वो कमाया है। नियरली 19,000 शिप पास थ्रू द कैनाल 2020। वर्ष 2020 में यहां की सरकार ने ये घोषणा की या उल्लेख किया कि वर्ष 2020 के अंदर यहां से 19,000 जहाज लगभग निकले हैं। यदि अपन पर डे की कैलकुलेशन करें तो लगभग 50 से ज्यादा जहाज जो है प्रतिदिन इस रास्ते से होकर जो है अलग-अलग देशों के अंदर जाते हैं। ये बेसिकली एशिया को यूरोप महाद्वीप से जोड़ने वाली नहर है, तो यहाँ पे ये चीज भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। इसके बाद में यहाँ पे कुछ जो है वो हिंदी के अंदर भी ये बातें लिखी गई हैं कि स्वेज नहर में जो है एक विशालकाय जो है वो एवर गिवन जो है <clears throat> जहाज अटका हुआ है यहाँ पे, और ये इसकी लंबाई यहाँ पे बताई गई है। और इसी रास्ते से दुनिया के 30% शिपिंग जो कंटेनर्स हैं वो भी इसी रास्ते से होकर जाते हैं यहाँ पे। तो ये दूस-, अगली बात अपन को और ध्यान रखनी है कि 206 जहाज जो है वो इसके अंदर अभी भी फंसे हुए हैं। काफी प्रयास जो है वो यहाँ पे किए जा रहे हैं, लेकिन अभी भी इसको निकालना जो है वो संभव नहीं हो पाया है पूर्णतः। <clears throat> यहाँ पे एक शब्द इस्तेमाल बार-बार किया जाता है कि टग बोट्स का इस्तेमाल किया जाता है ऐसे फंसे हुए जहाजों को निकालने में। टग बोट्स बहुत, बहुत ताकतवर जो है वो यहाँ पे बोट्स होती हैं जो इस तरीके के फंसे हुए जो नहरों के अंदर जहाज फंस जाते हैं उसको निकालने में यहाँ पे जो है वो काम किया जाता है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि हर घंटे जो है इजिप्टियन सरकार को 2800 करोड़ रुपए का नुकसान जो है वो यहाँ पे हो रहा है इस तरीके की वजह से। भारत में टर्की, रूस और लीबिया से क्रूड ऑयल स्वेज नहर के रास्ते से ही आता है। इसीलिए आपने जो है वो अभी थोड़े दिन पहले न्यूज़पेपर मीडिया में एक कवरेज दिखाई गई कि ज्यादा समय तक यदि स्वेज नहर का रास्ता नहीं खुला तो भारत के अंदर पेट्रोल डीजल के प्राइसेस में मूल्य में वृद्धि देखने को मिल सकती है। काफी चीजें महंगी हो सकती है जो यूरोपियन राष्ट्र से हम इंपोर्ट करते हैं वो चीजें जो है वो महंगी हो सकती हैं भारत के अंदर। तो टर्की, रूस और लीबिया से जो क्रूड ऑयल भारत के अंदर आता है वो यहाँ पे महंगा जो है वो हो जाएगा।
और यहाँ पे कल एक सवाल मैंने आपको पूछा था, उसकी अपन चर्चा एक बार कर लेते हैं। कल मैंने पूछा था कि हवा से पानी में जो है वो रूप परिवर्तन करने के लिए, यानी हवा की नमी को पानी में कन्वर्ट करने के लिए एक जो है वो इंस्ट्रूमेंट बनाया गया है, एक मोबाइल इंस्ट्रूमेंट बनाया गया है। इस मोबाइल इंस्ट्रूमेंट को कहां पे लोकेट किया गया है? विशाखापट्टनम के। विशाखा विशाखापट्टनम के अंदर एक कंपनी है यहाँ पे मैत्री एक्वाटेका, जिसका मुख्यालय यहाँ पे हैदराबाद के अंदर है। तो मैत्री एक्वाटेका के द्वारा ये जो है वो स्थापित किया गया है। अगला सवाल अपन यहाँ पे देखेंगे। देखो, देखने से पहले अपन थोड़ा सा यहाँ पे नजर डाल लेते हैं। देखो, ये यहाँ से अपन देख रहे हैं कि ये नहर का इलाका है यहाँ पे, और इस नहर के इलाके में ये जहाज जो है वो इस तरीके से जो है वो तिरछा फंस गया है। तो यहां से कोई भी जहाज जो है वो आ जा नहीं पा रहा है। यदि आप इसकी जो है वो कैलकुलेशन करेंगे तो इस जहाज की इतनी लंबाई है कि ये एफल टावर की हाइट से भी ज्यादा चला जाता है। यदि आप इसको सीधा खड़ा कर देंगे तो ये एफल टावर की ऊंचाई को भी क्रॉस कर जाता है। तो काफी ज्यादा लेंथ है इस जो है वो यहां पे। और लेंथ के बारे में तो ये भी बताया जा रहा है कि यहां पे जो इसकी लेंथ है चार फुटबॉल ग्राउंड से भी जो है वो ज्यादा हाइट जो है वो उसकी बताई जा रही है। इसके बाद में अगले जो है वो पहलू पे चलेंगे। यहां पे जो है वो बार-बार देखा जा रहा है कि आप देख रहे होंगे कि ये इंडिया है, यहाँ पे इंडिया से जो है वो जो जहाज जाते हैं या आते हैं वो इस तरीके से यहां पे पहुंच के फिर जो है वो यूरोपियन कॉन्टिनेंट में यहां पे जाने का रास्ता यहां पे रहता है। <clears throat> अब होता क्या है यहां पे कि इस रास्ते से ये अपना जो है वो अरब सागर हो गया, यहाँ पे ये यहाँ पे रेड सी इसको बोलते हैं, ये रेड सी वाला इलाका है यहाँ पे, और ये रेड सी जो है फिर भूमध्य सागर से यहाँ पे जुड़ेगा, ये भूमध्य सागर है। तो ये जो इलाका है यहाँ पे इसको सुएज कैनाल बोलते हैं। तो सुएज कैनाल से यहाँ पे किस तरीके से एशिया महाद्वीप यूरोपियन महाद्वीप से कनेक्ट होता है, वहां पे सुएज कैनाल यहाँ पे कही जाती है। अब यह कैनाल जब यहां पे ब्लॉक हो चुकी है तो भारत के पास यह विकल्प है कि ये यहां से घूमकर जो है वो इस यूरोपियन जो है वो जगह पे जाए। इसी जगह को, रास्ते को यहां पे Cape of the Good Hope route कहा गया है। ये ध्यान रखेंगे आप, Cape of the Good Hope route जो है वो अफ्रीका के जो है वो क्षेत्र को चक्कर लगाते हुए यहां पे यूरोप में पहुंचेगा। तो ये काफी ज्यादा जो है मुश्किल भरा है, क्योंकि यहां से 9000 किलोमीटर एक्स्ट्रा डिस्टेंस जो है वो जहाज को तय करना पड़ेगा, और इससे जो मालवाहक जहाज है उनका ट्रांसपोर्टेशन जो लागत है वो काफी महंगा हो जाएगा, और आप तक पहुंचने वाला सामान भी जो है वो महंगा हो जाएगा। क्रूड ऑयल महंगे हो जाएंगे, और भी इंपोर्ट के जो सामान आ रहे हैं वो महंगे हो जाएंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पे।
तो ये सारी चीजें यहाँ पे इससे संबंधित है। यहाँ पे <clears throat> इसके बाद में अपन आगे यहाँ पे देखते हैं कि इसका प्रभाव क्या हो सकता है। जो सुएज कैनाल जो है उसका प्रभाव आम जीवन पर क्या पड़ सकता है। लोग जो है वो ये चिंता करेंगे भाई हमें जो है वो किसी कैनाल ब्लॉक हो गई तो हमें क्या चिंता है, लेकिन ऐसा नहीं है। भारत की इकोनॉमी के ऊपर भी यदि ये ज्यादा लंबे समय तक रास्ता ब्लॉक रहा तो काफी बड़ा प्रभाव देखने को मिल सकता है। तो सप्लाई चेन प्रभावित हो जाएगी, यानी जो सामान यूरोप से एशिया महाद्वीप में एक जगह से दूसरी जगह जाता है उसकी सप्लाई चेन प्रभावित हो जाएगी। यहाँ पे ऑयल प्राइसेस बढ़ जाएंगे, जैसा कि मैंने बताया कि क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ेंगे तो ऑयल प्राइसेस निश्चित तौर पर वहां पे बढ़-, बढ़े हुए देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा नैरो वाटरवे पे के ऊपर जो डिपेंडेंसी जो है वो यहाँ पे, अ, <clears throat> अलग-अलग देशों की है, एशियन कंट्रीज की, तो वो भी एक चुनौती यहाँ पे बन गई है। तो इसीलिए यहाँ पे जो है वो दूसरे रास्ते तलाशने के लिए जो है वो यहाँ पे काम करना पड़ेगा। इसके बाद में कॉस्ट ऑफ डाइवर्जन और लॉन्गर रूट्स, अभी अपन ने देखा था एक वैकल्पिक रास्ता जो यहाँ पे 9000 किलोमीटर की डिस्टेंस बढ़ा देता है, तो एक वैकल्पिक रास्ता तो है लेकिन वो महंगा जो है वो पड़ेगा, इसलिए वो यहाँ पे एक निराकरण के रूप में परमानेंट नहीं देखा जा सकता है। इसके बाद में यहाँ पे जो है जो स्टक हो गया है यहाँ पे सुएज कैनाल के अंदर, उसमें विश्व स्तर का व्यापार प्रभावित है। थोड़ा सा सुएज कैनाल के ऊपर अपन देख लें तो यहाँ पे 1959 से इसको निर्माण करना स्टार्ट किया और अठारह सौ उनहत्तर जो है यानी 1869 के अंदर इसको व्यापारिक जहाजों के आने जाने के लिए या जो भी जहाज तेल कंटेनर हैं या और भी जो जहाज हैं वहां पे आने जाने के लिए अनुमति वहां पे दी गई यहाँ पे। <clears throat> इसके बाद में जो है यहाँ पे It offers the shortest route between the Atlantic Oceans and lands round the Indian and Western Pacific Oceans. तो जो यहाँ पे भारतीय महासागर है या हिंद महासागर है या अरब की खाड़ी है, उससे जो रास्ता यहाँ पे जो है यूरोपियन कॉन्टिनेंट को जाता है उसको जोड़ने का ये काम करती है। The canal is one of the busiest waterway in the world and negating the need to navigate around the Cape of the Good Hope African and thus cutting the distance of 7000। कई बार ये 9000 के आसपास भी लिखी हुई मिलती है, तो अलग-अलग रास्ते के हिसाब से है, लेकिन 7 से 9000 किलोमीटर का जो ये रास्ता है वो अपन को कम तय करना पड़ता है, क्योंकि अपन सुएज कैनाल के माध्यम से यूरोपियन राष्ट्र यानी लंदन, यूके जैसे राष्ट्रों से कनेक्ट होते हैं। तो यहां पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस रास्ते का महत्व यहां पे बताया गया है। इकोनॉमिक लाइफलाइन क्या है? The canal continues to be lifeline for all trades between the west and east at 10% of the global trade. तो 10 से 12% योगदान यहां पे बताया गया है। 50 जहाज प्रति जो है वो दिन यहां से निकलते हैं और जो है वो यहां पे सामान प्रतिदिन जो है 9.5 बिलियन डॉलर का सामान प्रतिदिन यहां से आता जाता है। तो आप देख सकते हैं कितना इसका सामरिक महत्व है, कितना इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस है इस कैनाल का। तो यहां पे काफी जीवन भी यहां पे प्रभावित हो सकता है अपना।
अब एक वैकल्पिक रास्ते को अपन देखते हैं कि यदि कल को भारत यहां पे जो है वो एक वैकल्पिक रास्ते को और तलाशता है कि भाई उसको डिस्टेंस भी कम तय करना है और जो है वो यहां पे जल्दी पहुंच के जो है अपने माल के लिए जो पहुंचाने की कॉस्टिंग है उसको भी कम करनी है, तो उसका एक रास्ता तो यहां पे ये अभी अपन ने देखा कि भाई यहां पे बॉम्बे से कोई चला और घूम के यहां पे अफ्रीका से इस तरीके से यहां पे यूके के अंदर पहुंच गया। तो ये रास्ता तो बहुत ज्यादा लंबा पड़ रहा है क्योंकि यहां पे इस रास्ते से आप देख रहे हैं कि 7 से 9000 किलोमीटर की डिस्टेंस बढ़ जाती है। अब इस रास्ते से दूसरा तरीका यह था सुएज कैनाल के माध्यम से यहां पे पहुंचना, तो ये कैनाल यहां पे सुएज कैनाल है, ये हो गई ब्लॉक, इधर से जाएंगे तो जो है वो लेंथ ज्यादा पड़ेगी और ये रास्ता ब्लॉक हो गया। तो अब भारत पिछले कई सालों से ये लगातार प्रयास कर रहा है कि एक वैकल्पिक रास्ता तलाशा जाए और इसी वैकल्पिक रास्ते को यहां पे जो है वो इस चाबहार पोर्ट से होते हुए ईरान से ये जो है वो यहां पे पहुंचेगा इस रास्ते से। तो ये इसी को आईएनएसटीसी रूट यहां पे बोला जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आईएनएसटीसी रूट के अंदर सीधा चाबहार पोर्ट जाएगा, फिर अफगानिस्तान, इधर के ये देशों से कवर होते हुए यहां पे पहुंचेगा। लेकिन इसमें रेल ट्रांसपोर्टेशंस भी है, लैंड ट्रांसपोर्टेशंस भी है और समुद्री जहाज से ट्रांसपोर्टेशंस भी है, तीनों को मिलाया गया है ताकि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस में यहां पे पहुंचा जा सके। इसकी थोड़ी सी चर्चा अपन और देख लेते हैं। आईएनएसटीसी है क्या? International north south transport corridor है ये, is an international multi mode of ship, rail and road route, यानी तीनों रास्ते यहां पे अपनाए जाएंगे इसके माध्यम से यूरोपियन कॉन्टिनेंट में पहुंचने के लिए। और ये रशिया और ईस्टर्न यूरोप को इंडिया और चाइना के थ्रू ईरान के माध्यम से कनेक्ट करने का काम करेगी। The international north south transport corridor is 7200 kilometre long multi modal network है ये, जिसमें जहाज, रेल, रोड रास्ते रहेंगे। यहाँ पे फ्रेट बिटवीन और किस किस के बीच में ये जो है वो रास्ता सामान ले जाने के काम आएगा, India, Iran, Afghanistan, Azerbaijan, Russia और सेंट्रल एशिया और यूरोप। तो इससे ये सारे यूरोपियन राष्ट्र और ये अफगानिस्तान, अजरबैजान, रसिया, ईरान, ये सारे देश आपस में जुड़ जाएंगे। तो तेहरान इज नाउ टॉकिंग, ये जो है वो 7200 किलोमीटर के मल्टी मॉडल रूट पे ये काम कर रहा है यहाँ पे, और इंडिया और रसिया भी यहाँ पे इसमें की मदद जो है वो कर रहे हैं। और यहाँ पे चाबहार पोर्ट आपने काफी बार सुना होगा कि चाबहार पोर्ट जो ईरान के अंदर जो है यहाँ पे भारत मदद कर रहा है इसको बनाने में, इसका सामरिक महत्व कितना हो जाता है। तो चाबहार पोर्ट वहीं पे काम आएगा जब एक वैकल्पिक रास्ता यहां पे रहेगा, एक सुएज कैनाल को टालते हुए वो किस तरीके से यूरोपियन कॉन्टिनेंट में पहुंचता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए चाबहार जो है वो पोर्ट के बारे में बार-बार आपको न्यूज सुनने को मिलती है यहां पे। इसके बाद में आज के महत्वपूर्ण सवालों पे चलेंगे जो आपको जो है यहाँ पे कमेंट बॉक्स में लगातार जो है वो जवाब देने हैं। तो ये आज का पहला सवाल है, जल्द से आप जो है वो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जो है वो यहाँ पे देंगे।
देखो यहाँ पे आज पूछा गया है पहला सवाल, the global wind report released by Global Wind Energy Council states 93 gigawatt of new wind energy capacity installed in 2020, making the years as the best in the history of wind industry. Where is the headquarter of GWEC? यानी ग्लोबल विंड एनर्जी काउंसिल का मुख्यालय कहां पे है? ये सवाल आपको पूछा गया है। जल्द से आप इसका जवाब देंगे। मैं आपके कमेंट यहां पे जो है वो देख रहा हूं। यहां पे सी ऑप्शंस जो है वो बच्चे बता रहे हैं, सी ऑप्शंस आंसर में नहीं है, ब्रुसेल्स बेल्जियम यहां पे आंसर में है। देखो ये एक चीज आपको और ध्यान रखनी है कि देखो अपन भी, भारत भी 175 गीगावाट जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसके लिए भारत भी प्रतिबद्ध है यहां पे। तो भारत भी यहां पे इस रिन्यूएबल एनर्जी के लिए प्रतिबद्ध है। इसमें से बताया गया है कि भाई 100 गीगावाट जो है भारत सोलर के माध्यम से बनाएगा, यानी सोलर एनर्जी के माध्यम से बनाएगा। इसके बाद में 60 गीगावाट एनर्जी जो है वो विंड के माध्यम से यानी पवन ऊर्जा के माध्यम से बनाएगा। 10 गीगावाट एनर्जी जो है यहां पे बायोमास से वो तैयार करेगा, जबकि 5 गीगावाट एनर्जी जो है वो हाइडल पावर से जनरेट करेगा। ये आपको ध्यान रखना है। और ये टारगेट जो 175 गीगावाट का है ये जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। 2022 तक भारत जो है वो पेरिस एग्रीमेंट के मुताबिक जो है प्राप्त करने के लिए प्रतिबद्ध है। इसके बाद में यहां पे एक चीज और ध्यान रखनी है कि रिन्यूएबल एनर्जी को जो यहां पे अचीवमेंट करने में फर्स्ट पोजीशन पे विश्व के अंदर जो है वो कौन सा देश है? जर्मनी है। जबकि भारत जो है वो इसको प्राप्त करने में 11वें स्थान के ऊपर है। ये भी आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। इसके बाद में अगले सवाल पे चलेंगे। यहाँ पे अगले सवाल को आप अच्छे से यहाँ पे पढ़ लें। As per the Global Wind Report, world needs to install minimum gigawatt of new wind energy every year to limit the global warming to well below 2 degree above pre-industrial level. यानी ग्लोबल विंड रिपोर्ट 2021 के अनुसार ग्लोबल वार्मिंग को प्री इंडस्ट्रियल लेवल से 2 डिग्री सेल्सियस नीचे ले जाने के लिए दुनिया का हर साल न्यूनतम जीडब्ल्यू नई पवन ऊर्जा लगाने की जरूरत है। यानी कितनी विंड एनर्जी की आवश्यकता बताई गई है इस 2 डिग्री टेम्परेचर से नीचे लाने के लिए प्री इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जो है यहाँ पे। तो यहाँ पे आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, 180 गीगावाट यहाँ पे आंसर आपका रहेगा। इसके बाद में आगे वाले सवाल पे चलेंगे। यहाँ पे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है यहाँ पे, और आप सभी जो है वो लगातार आंसर देने का यहाँ पे प्रयास करें। <clears throat> What is the official song track for 2022 ICC Women World Cup? ये देखो आपको पता भी होगा, ये वर्ल्ड कप का आयोजन जो है वो कहाँ पे किया जा रहा है, न्यूजीलैंड के अंदर इसका आयोजन किया जा रहा है, है ना। और यहाँ पे जो है गिग विगमोर जो है वो यहाँ पे इसके गायक हैं इस सॉन्ग के, और गिग विगमोर जो गायक हैं यहाँ पे उन्होंने गर्ल गैंग नाम से ये गाना जो है टाइटल सॉन्ग गाया है, जो कि ऑफिशियल सॉन्ग रहेगा इस खेल के आईसीसी के आयोजन का जो 2022 में महिलाओं से संबंधित है। इसके बाद में अगले सवाल पे चलेंगे। यहाँ पे यूनिक आइडेंटिटी जो है वो अथॉरिटी जो है यहाँ पे यूआईडीआई जिसको बोला जाता है, उसके एक नए जो है वो यहाँ पे सीईओ नियुक्त किए गए हैं। सुभाष गर्ग है, एसपी सरवाना है, मदन लाल राठौड़ है, फैज अहमद जो है वो किदवई है। तो यहाँ पे आंसर जो है वो कौन सा हो जाएगा, सौरभ गर्ग जो है वर्तमान में यूआईडीआई के जो है वर्तमान में नए सीईओ यहाँ पे नियुक्त किए गए हैं। आज का अंतिम सवाल अपन देखेंगे यहाँ पे, उम्मीद करता हूं आप इसका जो है आंसर जरूर देने का प्रयास करेंगे। Recently Indian government said to assist financially for renovations of Fiyavanti home for vulnerables, यानी एक जो है वो बच्चों के जो है वो जो पिछड़े हुए बच्चे हैं या जो इस तरीके से जो समाज में जो है जिनको दरकिनार किया गया है, ऐसे बच्चों के जो है पुनर्स्थापना के लिए या उनके घरों के नवीनीकरण के लिए यहाँ पे भारत सरकार जो है वो आर्थिक मदद कर रही है। इस आर्थिक मदद में भारत किस देश की हेल्प कर रहा है, यानी ये वल्नरेबल जो होम्स हैं ये कौन से जगह से संबंधित हैं, श्रीलंका, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, मालदीव। तो इसका आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, मालदीव हो जाएगा। मालदीव की देखो जो है वो यहाँ पे राजधानी जो है वो कौन सी है, माले है। करेंसी की बात करेंगे यहाँ पे तो रुपया जो है वो यहाँ पे इसकी करेंसी है। तो ये आज के महत्वपूर्ण जो है वो सवाल थे। अब आप कमेंट बॉक्स में जो है एक जो है जवाब जरूर लिखेंगे यहाँ पे कि सुएज कैनाल भारत में किन जो है भारत से जो है किस महासागर को किस महासागर से जो है ये, ये मिस्र के अंदर जोड़ने का काम करती है, यानी मिस्र के अंदर बनाई गई मानव निर्मित ये कैनाल किन दो महासागरों को जोड़ती है। इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें यदि आपको ये पसंद आ रहा है तो, और इसी तरीके से आपको प्रतिदिन जो है वो करंट अफेयर के अच्छे-अच्छे पहलू जानने को मिलेंगे। धन्यवाद।